युग पुरुष धाम आश्रम में हुई घटना की जांच जिला प्रशासन की जांच समिति द्वारा करने के बाद कई बड़े अहम खुलासे हुए थे। कलेक्टर आशीष सिंह ने आश्रम की ओर से की गई गंभीर लापरवाही पर नाराजगी जाहिर करते हुए युग पुरुष धाम आश्रम के कर्ता धर्ताओं को तीन दिनों में अपना जवाब पेश करने का नोटिस जारी किया था, जिसे लेकर आश्रम ने जिला प्रशासन से सात दिनों का समय मांगा है। देखिए ये खास खबर। युग पुरुष धाम आश्रम में बच्चों की मौत के मामले की गूंज दिल्ली तक सुनाई देने लगी है। इस पूरे घटनाक्रम की जांच होने के बाद आश्रम की बड़ी लापरवाही का खुलासा हुआ था, जहां जिला प्रशासन से आश्रम के ही एक बच्चे की मौत को छुपाया गया था। वहीं पानी की सैंपलिंग लेने के बाद पानी दूषित होने के साथ ही उसमें कालरा का इन्फेक्शन भी पाया गया था। इंदौर कलेक्टर आशीष सिंह ने इसे आश्रम की बड़ी लापरवाही मानते हुए नाराजगी भी जाहिर की थी, जहां आश्रम के पूरे रिकॉर्ड की जांच करने के साथ ही युग पुरुष धाम आश्रम को नोटिस जारी किया गया था, जिसका जवाब तीन दिनों में मांगा गया था। तीन दिन पूरे होने के बाद आश्रम ने सात दिनों का समय और जिला प्रशासन से मांगा है, जिसे लेकर कलेक्टर ने अभी किसी भी प्रकार का निर्णय नहीं लिया है।
युग पुरुष धाम को तीन दिन का शोकॉज नोटिस जारी किया गया था। उनके द्वारा एक पत्र भेजा गया है जिसमें उनके द्वारा सात दिन के समय की मांग करी गई है। उनका कहना है कि चूँकि जो घटना हुई थी उसके सारे रिकॉर्ड्स देने में, उसका मैनेज करने में उनके द्वारा ये समय जा रहा है, इसीलिए जवाब के लिए पर्याप्त उनको समय नहीं उपलब्ध हो पाया है। सात दिन उनका समय उन्होंने चाहा है। ये महिला बाल विकास को प्राप्त हुआ है, आज मेरे समक्ष रखा जाएगा। उसके बाद वो पत्र जब प्राप्त होता है उसके बाद आगे की कार्रवाई करी जाएगी।
इंदौर कलेक्टर ने जिला प्रशासन को समय रहते घटनाक्रम की जानकारी नहीं देने पर आश्रम के कर्ता धर्ताओं को फटकार भी लगाई। Bureau report, MP news, Indore.